नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। देखिए, बात करेंगे BPSC Paper Leak मामले की, जिस मामले में लगातार एक के बाद एक ताबड़तोड़ गिरफ्तारी हो रही है, एक के बाद एक ताबड़तोड़ छापेमारी चल रही है। रविवार को एक बार फिर से ईओयू की टीम ने एक बड़ी सफलता हासिल की और ये कहा जा रहा है इस सफलता के बाद कि अब जो है जांच कर रही जो टीम जो है वो मामले के तह तक पहुंचने ही वाली है, या फिर यूं कह सकते हैं कि पहुंच चुकी है। अब इस मामले में आगे क्या होगा वो तो हम बताएंगे जैसे जैसे मामला खुलेगा, लेकिन फिलहाल Bihar के दो जिले ऐसे हैं जहां से BPSC Paper Leak मामले के तार जुड़ रहे हैं। ये जिले कौन से हैं वो भी जान लीजिए। दरअसल सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक मामले के तार मुंगेर और Bihar के भागलपुर जिले से जुड़ रहे हैं। प्रश्न पत्र लीक मामले की जांच कर रही आर्थिक अपराध इकाई ने संगठित गिरोह द्वारा अंजाम दिए जाने की बात कही है। साथ ही जांच टीम ने भागलपुर के कृषि विभाग के क्लर्क राजेश कुमार समेत चार लोगों को रविवार को गिरफ्तार भी किया। प्रश्न पत्र लीक मामले की जांच कर रही आर्थिक अपराध इकाई के मुताबिक गिरोह का सरगना आनंद गौरव उर्फ पिंटू यादव है, जो साल 2020 में मुंगेर जिले में हुए हत्याकांड में अभियुक्त भी है। आनंद गौरव पहले भी इलाहाबाद भर्ती घोटाले में गिरफ्तार हो चुका है और ये बताया जा रहा है कि एनआईटी पटना से पास होने के बाद वो इस तरह के धंधे में संलिप्त हो गया। गिरोह के सरगना के बैंक खाते में करीब 12 लाख रुपए जमा होने की सूचना है और इसके साथ ही ईओयू ने गिरोह के गिरोह के सदस्यों के पास से कई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट और आपत्तिजनक चीजें भी बरामद की हैं। कई बैंक खातों में लाखों रुपए जमा होने की बात पता चली है। इसके साथ ही सभी खातों को फ्रीज कर दिया गया है। अन्य सदस्यों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है और ये भी देखना है कि ये छापेमारी कहां पर जाकर रुकती है। देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि सवाल ये भी उठ रहे हैं कि क्या ये वो लोग हैं जिन्होंने इस मामले की साजिश रची थी? क्या ये वही लोग हैं जो मामले की जड़ तक पहुंचाएंगे? क्या ये वही लोग हैं जो पूरी तरह से इस मामले में संलिप्त थे? कई सारे सवाल हैं जिसका जिसकी जांच ईओयू कर भी रही है और लगातार छापेमारी इस बात पर की जा रही है कि ये देखा जा रहा है कि इस मामले की तह कहां पर है, इस मामले की तह तक पहुंचे जाने की बात कही जा रही है। और काफी सारी चीजें तो खुल भी गई हैं, कई सारे मामलों का उद्भेदन तो हो भी गया है, कई सारी बातें पता भी चल चुकी हैं। सभी मामलों की जांच की जा रही है ईओयू के द्वारा। आ, क्या आरा के उस सेंटर की बात हो, क्या फिर पटना की बात हो, हर तरह के बात, हर तरह की जांच की जा रही है हर जगह के मामले को देखते हुए। अब देखिए, कल जिस प्रकार से चार बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं, उसमें जो गिरफ्तार किए गए जितने भी आरोपी हैं ये सभी इस मामले में संलिप्त थे। और कहने की बात ये है, जो सबसे बड़ी बात है कि एक जो आरोपी है वो पहले से ही मुंगेर में हत्याकांड का अभियुक्त है और इलाहाबाद में फर्जी किसी काम को लेकर वो जेल भी जा चुका है, इलाहाबाद भर्ती घोटाले को लेकर। अब ऐसे में ईओयू हर मसले की जांच कर रही है, हर मामले की जांच कर रही है, हर बिंदु पर जांच की जा रही है और इस मामले को पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आखिर इसके तार कहां जुड़े हुए हैं, अंतिम कड़ी क्या होगी। ईओयू जब अपनी जांच पूरी कर लेगी, जब छापेमारी का दौर खत्म हो जाएगा, तब ये पता चलेगा कि आखिर अंतिम पायदान क्या है।
ईओयू जो जांच कर रही है BPSC Paper Leak मामले की, उसमें अगला पड़ाव क्या होगा वो हम आपको जल्द बताएंगे। लेकिन बीपीएससी के इतिहास में जो आज तक नहीं हुआ वो इस बार हुआ, जब सड़सठवीं पीटी एग्जाम का पेपर लीक हुआ और उसके बाद न सिर्फ विभाग की फजीहत हुई बल्कि सरकार को भी कटघरे में खड़ा किया गया। आप बने रहें Live Cities के साथ। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें।